हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है divyam. आज के लेक्चर से हम बात करने वाले हैं Infinitives के बारे में। दोस्तों, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। Infinitives नॉन फाइनाइट वर्ब्स का एक टाइप होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर ये नॉन फाइनाइट वर्ब्स क्या थी? दोस्तों याद कीजिए, कोई भी एक ऐसी वर्ब जो कि सेंटेंस में प्रेजेंट जो सब्जेक्ट होता है उसके नंबर, टेंस या फिर उसके पर्सन से वो चेंज ना हो, तो दोस्तों ऐसी वर्ब को हम नॉन फाइनाइट वर्ब कहते हैं और उसी वर्ब का एक टाइप है इन्फिनेटिव। तो ये तो हम पहला पॉइंट कह सकते हैं कि जो इन्फिनेटिव है वो it does not change as per tense, number and person of the subject. क्यों? क्योंकि वो एक नॉन फाइनाइट वर्ब है। ये तो दोस्तों हमें पता लग चुका है। अब दोस्तों बात आती है कि हम एक सेंटेंस में ये आइडेंटिफाई कैसे करते हैं कि ये इन्फिनेटिव प्रेजेंट का है। हमें फंक्शन तो पता है कि वो एक सेंटेंस में चेंज नहीं होगा किसी भी सिचुएशन में, पर हम इसको आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि सेंटेंस में इन्फिनेटिव कहां पे प्रेजेंट है? तो दोस्तों इसकी एक तो बहुत ही कॉमन पहचान है कि इन्फिनेटिव को फॉर्म करने के लिए हम वर्ब की जो बेस फॉर्म होती है उससे पहले देखिए हम एक टू लगाते हैं। तो ये टू और साथ में वर्ब की एक बेस फॉर्म, इससे हमें पता चल जाता है कि ये एक इन्फिनेटिव है। इसके अलावा हम ये भी टेस्ट कर सकते हैं कि वो इन्फिनेटिव एक सेंटेंस में क्या रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि दोस्तों जो इन्फिनेटिव होता है वो एक सेंटेंस में नाउन, एडजेक्टिव या एडवर्ब की तरह यूज किया जा सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर आप तो अभी कह रहे थे कि जो इन्फिनेटिव है वो एक नॉन फाइनाइट वर्ब है, एक वर्ब एक सेंटेंस में नाउन, एडजेक्टिव या एडवर्ब की तरह कैसे काम कर सकती है? दोस्तों बिल्कुल सही सोच रहे हो आप, पर हम वर्ब की तरह एक वर्ब को तभी यूज करेंगे जब वो एक फाइनाइट वर्ब होगी, क्योंकि वर्ब तो किसी भी सिचुएशन में सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होनी चाहिए, परंतु ये तो एक ऐसी वर्ब है जो कि सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होती है। मतलब कि ये एक सेंटेंस में नाउन, एडजेक्टिव या एडवर्ब की तरह काम करेगी। दोस्तों अब ये कैसे यूज होते हैं ये हम इन एग्जाम्पल्स के थ्रू समझेंगे। एक बारी हम नाउन, एडजेक्टिव और एडवर्ब क्या होते हैं इनको भी समझ लेते हैं। नाउन याद कीजिए, नाउन किसी भी सेंटेंस में एक नेमिंग वर्ड को कहा जाता है, चाहे वो किसी भी person, place, animal, thing, feeling, किसी भी चीज का नाम हो, हर नेमिंग वर्ड एक नाउन होता है। एडजेक्टिव नाउन को डिस्क्राइब करने का काम करता है। जैसे कि अगर मैं बोलूं बॉय, तो ये एक नाउन है, हैंडसम बॉय, तो यहां पे हैंडसम एक एडजेक्टिव है जो कि बॉय को डिस्क्राइब कर रहा है। फिर दोस्तों बात आती है एडवर्ब की। एडवर्ब किसी वर्ब या फिर एडजेक्टिव, देखिए एडजेक्टिव या फिर वर्ब को डिस्क्राइब करने का काम करता है। यानी कि एग्जाम्पल जो समझते हैं, अगर मैं बोलूं कि I am almost always busy, अब यहां पे बिजी हमारा एक नाउन है, Almost always busy, busy कैसे? ऑलवेज बिजी। तो ऑलवेज बिजी को डिस्क्राइब कर रहा है, तो ऑलवेज एक हमारा एडजेक्टिव हो गया। अब दोस्तों एडजेक्टिव को डिस्क्राइब कर रहा है एक वर्ड ऑलमोस्ट, कि ऑलमोस्ट ऑलवेज बिजी। अब यहाँ पे ऑलमोस्ट एक एडवर्ब है जो कि एडजेक्टिव को डिस्क्राइब कर रहा है। तो दोस्तों ये हमने नाउन, एडजेक्टिव और एडवर्ब की भी एक छोटी सी रिवीजन कर ली है। तो देखिए अब ये एग्जाम्पल से हम ये टेस्ट करते हैं कि इन्फिनेटिव कहाँ पे है और वो क्या रोल प्ले कर रहा है। देखिए सैम लव्स टू प्ले। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए फॉर्मेशन में हमने क्या पढ़ा था कि इन्फिनेटिव की फॉर्मेशन के लिए पहले टू लगाया जाता है, फिर वर्ब की बेस फॉर्म। यहाँ पे टू कहाँ पे है? देखिए ये टू और वर्ब की बेस फॉर्म प्ले, मतलब कि ये टू प्ले हमारा एक इन्फिनेटिव है। अब ये क्या रोल प्ले कर रहा है? देखिए एक सेंटेंस में जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है वो होता है एक सब्जेक्ट, फिर वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट एक नाउन होता है, मतलब कि ये टू प्ले एक एक्टिविटी का नाम डिस्क्राइब कर रहा है, मतलब कि दोस्तों ये एक नाउन की तरह इस टाइम एक्ट कर रहा है। सेकंड सेंटेंस देखिए, that was a movie to watch. अब यहां पे दोस्तों that was a movie to watch, यहां पे इन्फिनेटिव क्या है? टू वॉच, और ये मूवी को डिस्क्राइब कर रहा है कि वो एक देखने लायक मूवी थी। तो यहाँ पे टू वॉच मूवी को डिस्क्राइब कर रहा है कि कैसी मूवी थी, एक टू वॉच देखने लायक मूवी थी। तो यहाँ पे ये टू वॉच एक इन्फिनेटिव है जो कि एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है। थर्ड सेंटेंस देखिए, she reads to gain wisdom. अब यहाँ पे दोस्तों देखिए शी हमारा सब्जेक्ट है, रीड्स एक फाइनाइट वर्ब है, नॉन फाइनाइट वर्ब इन्फिनेटिव यहाँ पे क्या है? टू गेन। अब दोस्तों ये जो टू गेन है ये इस वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है कि वो किस लिए पढ़ती है, टू गेन विजडम। विजडम तो हमारा ऑब्जेक्ट है, पर यहाँ पे टू गेन इस वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है, तो ये एक एडवर्ब है। तो स्टूडेंट्स आई होप कि आपको ये समझ आया कि Infinitives कुछ भी नहीं है, एक नॉन फाइनाइट वर्ब है जिसके आगे टू लगाया जाता है और साथ में ये एक सेंटेंस में नाउन, एडजेक्टिव या एडवर्ब की तरह एक्ट कर सकती है, जैसे कि हमने इन सेंटेंसेस में देखा। तो दोस्तों ये तो थी एक बेसिक इंट्रोडक्शन। ये जो हमारे Infinitives होते हैं इनके और भी बहुत सारे यूजेस हैं, इनको अलग-अलग तरीके से अलग-अलग सिचुएशन में सेंटेंसेस में यूज किया जाता है। तो इसीलिए दोस्तों ये जो टू Infinitives होते हैं इनके फंक्शंस को समझना बहुत जरूरी है और नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी टॉपिक को स्टडी करने वाले हैं। तो इसीलिए दोस्तों मिलते हैं अगले लेक्चर में।
स्टूडेंट्स, आई एम श्योर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से इंटरेस्टिंग तरीके से अगर आप सारे कॉन्सेप्ट्स, थ्योरीज, डिफरेंट चैप्टर समझना चाहते हैं तो डाउनलोड करिए pustack app, क्योंकि इस ऐप पर आपको बहुत कुछ मिलेगा। सैम्पल पेपर्स हो, टिप वीडियोस हो, different lectures, back exercise solutions, बहुत कुछ। So what are you waiting for? Download PuStack app.